हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो आज की इस क्लास में हम Kaksha 8 भूगोल विषय की नवीन बुक के अनुसार आपके अध्याय 4 कृषि के अभ्यास के समस्त प्रश्नों के उत्तर को जानेंगे। हमने आपके नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार अध्याय 1 से लेकर 3 तक सभी के अभ्यास प्रश्न बहुत अच्छे से सॉल्व करा दिए हैं। साथ ही साथ विज्ञान विषय की क्लासेस भी चल रही हैं, वो सब क्लासेस आप चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आराम से देख सकते हैं। तो चलिए क्लास हम शुरू करते हैं। देखें, पहला प्रश्न आपके सामने दिया हुआ है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहले का पहला प्रश्न है, कृषि क्या है? प्रश्न क्या है कि कृषि क्या है? तो कृषि एक प्राथमिक क्रिया है जिसमें फसलों, फलों, सब्जियों, फलों को उगाना तथा पशुपालन को शामिल किया जाता है। कृषि क्या है? कृषि एक प्राथमिक क्षेत्र की क्रिया है जिसमें आपके फसलों, अनाजों का उत्पादन और पशुपालन से संबंधित क्रियाएं की जाती है। दूसरा प्रश्न है, उन कारकों का नाम बताइए जो कृषि को प्रभावित कर रहे हैं। वो कारण या कारक क्या हैं जो कृषि को प्रभावित करते हैं? तो पहला कारक है सबसे प्रमुख, वो है स्थल आकृति। क्या है? धरती की बनावट, धरती के धरातल की बनावट, स्थल आकृति। दूसरी है मृदा और तीसरी है जलवायु, है ना। चौथा और हम कह सकते हैं वो है आपकी वर्षा। क्या है? वर्षा। ये कुछ प्रमुख कारण है या कारक है जो कृषि की क्रिया को प्रभावित करते हैं, जिसमें स्थल आकृति होगी, मृदा होगी, जलवायु होगी और आपकी वर्षा होगी। आगे तीसरा, स्थानांतरित कृषि, जिसे हम झूम खेती भी कहते हैं, इस कृषि की हानियां क्या है? स्थानांतरित कृषि जिसे हम झूम कृषि भी कहते हैं, इस कृषि की हानियां क्या है? तो देखो, स्थानांतरित कृषि में करते क्या हैं, वृक्षों को काटकर और जलाकर भूखंड को पहले साफ किया जाता है। किसी एक स्थान के भूखंड यानी भूमि के टुकड़े को वहां पर मौजूद जो आपके वृक्ष होते हैं उनको काटकर जलाकर साफ किया जाता है और जले वृक्षों की राख को मृदा के अंदर मिलाया जाता है। इसके बाद उस भूमि पर फसलों को उगाया जाता है और जब उस भूमि की जो उर्वरता है, जो उपजाऊपन है, वो जब खत्म हो जाता है तो कृषक यानी जो किसान है वो उस भूमि को ऐसा का ऐसा छोड़ देता है और वो नई भूमि पर चला जाता है। वही फिर नई भूमि पर जाके वृक्षों को काटता है, उसकी साफ सफाई करता है और उस वहां पर खेती करता है। इसी तरह ये क्रिया चलती रहती है। तो इस प्रकार इसमें कृषक अपने परिवार की सहायता से स्थान स्थान पर खेती करता है, यानी जगह को बदल बदल कर अलग अलग जगह पर वो खेती करता है, है ना। अब इसके नुकसान क्या है? नुकसान क्या है? तो इसे मृदा का क्षरण और क्या होता है, अपरदन। क्योंकि यदि आपने एक स्थान के वृक्षों को काट दिया और वृक्षों को काटने के बाद आपने कुछ समय पर वहां पर खेती की, उसके बाद आपने उसको वैसा का वैसा छोड़ दिया, तो उससे होगा क्या, उस मृदा की उपजाऊपन भी कम हुआ और मृदा का वहां पर नुकसान भी हुआ और वहां पर धीरे धीरे मृदा का अपरदन भी होगा। इसके अलावा वहां पर आप बार बार वन को काट रहे हो, पेड़ पौधों को काट रहे हो खेती के लिए, तो वहां पर वन क्षेत्र भी क्या हो रहे हैं, वन क्षेत्रों की भी कम हो रहे हैं, उन्हें भी हानि पहुंच रही है। साथ ही साथ इस प्रकार की कृषि से जो वनस्पति और वहां पर रहने वाले जो जीव जंतु हैं वो भी क्या हो रहे हैं, नष्ट हो रहे हैं। तो इसके क्या है, नुकसान है। आगे चौथा प्रश्न, रोपण कृषि क्या है? कौन सी कृषि? रोपण कृषि क्या है? तो देखो, रोपण कृषि एक प्रकार की वाणिज्यिक कृषि का प्रकार है, यानी जब कृषि एक ही प्रकार की फसल अथवा किसी खेती को एक बहुत बड़े क्षेत्र में किया जाता है तो उसे कहते हैं रोपण कृषि। और इस प्रकार की जो खेती होती है वो धन कमाने अथवा लाभ प्राप्त करने के उद्देश्य से बहुत बड़े लेवल पर की जाती है। इसमें बहुत बड़े पैमाने पर श्रम और पूंजी यानी मेहनत की भी जरूरत होती है और आपके पैसों की भी जरूरत पड़ती है। इसमें वैज्ञानिक विधियों का उपयोग किया जाता है, इसको वैज्ञानिक तरीकों से उगाया जाता है, जैसे चाय, कहवा, काजू, रबड़, केला, ये सारी जो फसल हैं ये एक बहुत बड़े क्षेत्र पर एकल फसल उगाई जाती है और यहाँ पर बहुत ज्यादा मात्रा में पूंजी, श्रम और उपकरणों की, आधुनिक विधियों की उपकरणों की जरूरत पड़ती है। आगे बढ़े, प्रश्न संख्या पांच, सरकार किसानों को कृषि के विकास में किस प्रकार मदद करती है? जो हमारी सरकार है वो किसानों को खेती के विकास में किस प्रकार मदद करती है? तो देखिए, सरकार द्वारा किसानों को बिखरे खेतों को चकबंदी द्वारा, किसके द्वारा? चकबंदी के द्वारा एक स्थान पर एकत्रित किया जाता है। यानी जो अलग-अलग छोटे-छोटे खेत आपके टुकड़े में बटे हुए हैं उनको चकबंदी के जरिए एक जगह मिलाया जाता है। फिर सरकार किसानों को उर्वरकों, कृषि उपकरणों और कीटनाशकों के लिए आर्थिक सहायता अथवा लोन भी प्रदान करती है। फिर किसानों को उच्च उपज देने वाले बीज और उर्वरक आदि उपलब्ध करवाकर उत्पादन बढ़ाने में भी मदद करती है। साथ ही साथ कृषि उत्पादों के भंडारण और वितरण की सही सुविधा भी सरकार प्रदान करती है ताकि कृषि के विकास को ज्यादा से ज्यादा प्रोत्साहन मिले। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या दो, सही उत्तर को चिन्हित कीजिए। उद्यान कृषि का अर्थ क्या है? उद्यान कृषि का अर्थ है फलों और सब्जियों को उगाना। फिर सुनहरा रेशा से क्या मतलब है? तो आपका जो पटसन होता है उसे हम सुनहरा रेशा भी कहते हैं। पटसन का ही दूसरा नाम होता है जूट, है ना, जिससे बोरियां वगैरह बनाई जाती है। अगला, कॉफी का प्रमुख उत्पादक देश कौन सा है? तो वो है आपका ब्राजील।
अगला कारण बताइए, भारत में कृषि एक प्राथमिक क्रिया है। इसका कारण बताना है कि भारत में कृषि एक प्राथमिक क्रिया क्यों है। तो देखो, प्राथमिक क्रिया के अंतर्गत उन सभी क्रियाओं को शामिल किया जाता है जिनका संबंध प्राकृतिक संसाधनों के उत्पादन और निष्कर्षण से है। यानी प्राथमिक क्षेत्र में वो सारी क्रियाएं शामिल हैं जो कहीं न कहीं प्राकृतिक संसाधनों के साथ जुड़ी हुई है, जैसे कृषि। भारत ऐसा देश है जहां पर दो तिहाई जनसंख्या कृषि और उसकी सहायक क्रियाओं में आज भी लगी हुई है, संलग्न है। भारत में प्राचीन समय से ही अधिकांश जनसंख्या का जो मुख्य व्यवसाय है वो क्या है, कृषि रहा है। कृषि के अंदर जिसमें हम क्या करते हैं, मुख्य रूप से फसलों, फलों, फूलों और अनाज का उत्पादन करना और पशुपालन करना, ये आपके कृषि के अंदर सम्मिलित है, जो कि आपकी प्राकृतिक जो संसाधन है उन प्राकृतिक संसाधनों से ही मुख्य रूप से जुड़ा हुआ है। इस वजह से भारत में कृषि एक क्या है, प्राथमिक क्रिया के अंदर शामिल गतिविधि है। दूसरा प्रश्न है, विभिन्न फसलें विभिन्न प्रदेशों में उगाई जाती है, यानी अलग-अलग फसलें हैं वो अलग-अलग क्षेत्र में क्यों उगाई जाती है। तो देखो, विभिन्न फसलों हेतु विभिन्न भिन्न भिन्न मृदा और जलवायु की क्या होती है, आवश्यकता होती है। अलग-अलग फसलों के लिए अलग-अलग मृदा की यानी मिट्टी की और अलग-अलग जलवायु की स्थिति की आवश्यकता होती है। अतः विभिन्न प्रदेशों की जलवायु और मृदा भिन्न भिन्न होने के कारण वहां के अनुसार विभिन्न फसलें भी उगाई जाती है। आगे चौथा, अंतर स्पष्ट करें, प्राथमिक क्रियाएं और द्वितीयक क्रियाएं। प्राथमिक क्रियाएं और तृतीयक क्रियाएं। तो देखें प्राथमिक क्रियाओं और तृतीयक क्रियाओं में अंतर क्या है। तो हमने एक भाग में लिखा है प्राथमिक क्रिया और दूसरे भाग में लिखा है तृतीयक क्रिया। तो प्राथमिक क्रियाओं में उन सभी क्रियाओं को सम्मिलित किया जाता है जिनका संबंध प्राकृतिक संसाधनों के उत्पादन और निष्कर्षण से है। वही तृतीयक क्रियाएं वे होती हैं जो प्राथमिक और द्वितीयक क्षेत्र के विकास में क्या करती है, संयोग प्रयास क्या करती है, संयोग प्रदान करती है। प्राथमिक क्रियाएं प्राय एक परिवार के सदस्य मिलकर करते हैं, जबकि तृतीयक क्षेत्र की क्रियाएं कई लोग मिलकर करते हैं। प्राथमिक क्रियाओं में कृषि, पशुपालन, मत्स्य पालन ये सब शामिल है। तृतीयक क्रियाओं में जिसे हम सेवा क्षेत्रक भी कहते हैं, क्या कहते हैं, सेवा क्षेत्रक। इसमें बैंकिंग, बीमा, परिवहन ये सारी जो सुविधाएं हैं वो आपके तृतीयक क्रियाओं के अंदर शामिल होती है। आगे दूसरा, निर्वाह कृषि और गहन कृषि। तो देखो निर्वाह कृषि का मतलब क्या है, इसमें जो खेत होते हैं उन पर परिवार के लोग ही मिलकर अपने जीवन निर्वाह जीवन निर्वाह हेतु, जीवन यापन हेतु क्या करते हैं, फसलों का उत्पादन करते हैं। गहन कृषि में किसान छोटे खेतों पर अधिक श्रम और संसाधनों की सहायता से कई फसलें क्या करता है, उत्पादित करता है। निर्वाह कृषि के अंदर जो ज्यादातर कार्य है वो हाथों से ही किया जाता है, जबकि गहन कृषि के अंदर ज्यादातर कार्य मशीनों की मदद से किया जाता है।
निर्वाह कृषि में पूंजी की कम आवश्यकता होती है, जबकि गहन कृषि में पूंजी यानी आय की बहुत ज्यादा जरूरत पड़ती है। निर्वाह कृषि में निम्न प्रौद्योगिकी यानी तकनीकी का बहुत कम उपयोग होता है, जबकि गहन कृषि में उच्च प्रौद्योगिकी की आवश्यकता होती है, वहां पर तकनीकी का उपयोग बहुत ज्यादा किया जाता है। ठीक, तो इस तरह हमने आपके अध्याय चार कृषि के अभ्यास के समस्त प्रश्नों के उत्तर आपकी नई बुक के अनुसार बहुत अच्छे से सॉल्व करा दिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको बहुत अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और ये मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दे। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक के लिए आप सबको जय हिंद, जय भारत।